अस्सलाम वालेकुम क्लास। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं। हम पढ़ रहे थे chapter number two experimental techniques. अभी तक हमने टेक्निक्स में पढ़ा, फिल्ट्रेशन पढ़ा और फिल्ट्रेशन की कुछ टाइप्स को हमने स्टडी किया। फिर देन सेकंड टेक्निक को हमने स्टडी किया, वो था क्रिस्टलाइजेशन। आज हम कर रहे हैं एक और टेक्निक है हमारे पास, प्योरीफिकेशन की टेक्निक है, ये है हमारे पास सब्लिमेशन। सब्लिमेशन एक फिनोमिना है जिसके अंदर हम स्टडी करें, देखेंगे कि अगर किसी, ये हर एक सॉलिड को प्योरीफाई करने के लिए नहीं होता, बल्कि स्पेसिफिक वो सॉलिड जिनको हम हीट करें, अपॉन हीटिंग ये डायरेक्टली वेपर फेस के अंदर कन्वर्ट हो जाए, इसे हम क्या कहते हैं, सब्लिमेशन कहते हैं। जैसे अगर किसी भी सॉलिड को अगर हम मेल्ट करें तो वो पहले किस फॉर्म में कन्वर्ट होगा, लिक्विड में, और लिक्विड से फिर हम फर्दर हीट करें तो वो किस में कन्वर्ट हो सकता है, गैसेस फॉर्म के अंदर, हीट के अंदर। लेकिन सब्लिमेशन क्या है कि वो स्टेप होगा जिसके अंदर दरमियान वाला सॉलिड से हम लिक्विड वाला फेस है ना वो स्किप हो जाएगा, सॉलिड से डायरेक्ट किस में कन्वर्ट हो रहा है, वो गैसियस फेस के अंदर या वेपोराइज हो जाएगा। इस फिनोमिना को हम कहते हैं सब्लिमेशन कहते हैं। क्या कहते हैं इसे हम, सब्लिमेशन। सब्लिमेशन क्या है? सब्लिमेशन एक प्रोसेस है जिसके अंदर हम जब सॉलिड को हीट करेंगे वो डायरेक्टली किस में कन्वर्ट हो जाएगा, वेपर फेस के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, वेपर्स के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, without passing through a liquid phase. Liquid phase में जाने, जाने के बजाय डायरेक्ट किस में चला जाएगा, वेपर फेस में। इस फिनोमिना को हम क्या कहते हैं, सब्लिमेशन कहते हैं। क्या कहते हैं, सब्लिमेशन कहते हैं। इसे सब्लिमेशन डायरेक्ट किस में चला जाएगा, वेपर्स में, वेपर्स के अंदर। डायरेक्ट जो दरमियान वाला फेस है सॉलिड से, ये सब्लिमेशन क्या होगा, सॉलिड फॉर्म के अंदर होगा ना, सॉलिड से डायरेक्ट किस में चेंज हो रहा है, वेपर्स में। और इस वेपर्स को हम दोबारा किस में कन्वर्ट कर सकते हैं, सॉलिड के अंदर। ये रिवर्सिबल रिएक्शन का साइन दे रहा है ना, इसलिए हम कह रहे हैं कि वेपर्स को दोबारा किस में कन्वर्ट करेंगे, सॉलिड के अंदर कन्वर्ट करेंगे। ठीक है, तो अगर हम एग्जाम्पल्स देखते हैं कौन कौन से लिक्विड हैं जो हमारे पास, जिसको अगर हम हीट करें तो डायरेक्ट वेपर फेस के अंदर या गैसियस फेस के अंदर कन्वर्ट हो जाएंगे। तो, तो वो हमारे पास क्या है, नेफ्थलीन है। ठीक है, एक हमारे पास क्या है, नेफ्थलीन है, बेंजोइक एसिड, आयोडीन, ये कुछ एग्जांपल्स हैं। इसको अगर हम हीट करेंगे तो डायरेक्ट किस में कन्वर्ट हो जाएंगे, वो वेपर्स के अंदर कन्वर्ट हो जाएंगे। इस फिनोमिना को हम क्या कहते हैं, वेपोराइजेशन और सब्लिमेशन कहते हैं। क्या कहते हैं इसे हम, सब्लिमेशन कहते हैं। अब ये यूज़ क्यों होता है, सब्लिमेशन हम करते क्यों हैं, It is use to purify करने के लिए यूज़ करते हैं। किस करने के लिए? प्योरीफिकेशन के लिए, कि अगर हम इम्प्योर है से किस में कन्वर्ट हो जाएगा, प्योर फॉर्म के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। जैसे अगर हमने लिया नेफ्थलीन लेते हैं हम, क्या लिया हमने, नेफ्थलीन लिया या बेंजोइक एसिड लिया या आयोडीन लिया या अमोनियम क्लोराइड लिया, ठीक है, ये कुछ एग्जांपल्स हैं अमोनियम क्लोराइड। अब इसमें से किसी एक सब्सटेंस को हमने लिया, वो इम्प्योर फॉर्म के अंदर था। किस फॉर्म के अंदर था? इम्प्योर फॉर्म के अंदर था। जब उसे हम हीट करेंगे, हीट करके वो जो वेपर्स में कन्वर्ट होगा, सिर्फ को कौन जो अमोनियम क्लोराइड या नेफ्थलीन ही की जो है ना वो वेपर्स में कन्वर्ट हो जाएगा। जो इम्प्योरिटीज़ हैं वो कहाँ पर रह जाएंगी? नीचे रह जाएंगी। तो हमने इम्प्योरिटीज़ को सेपरेट कर लिया फ्रॉम अ प्योर कंपाउंड से। तो इस तरह ये हमारे पास प्योरीफिकेशन के लिए यूज़ होता है। अगर हम एग्जाम डायग्राम देखते हैं, इसकी स्कीमेटिक डायग्राम, कि एक हमारे पास क्या है, फनल है, ठीक है, इसको हमने कॉटन प्लग के साथ क्या कर दिया, बंद कर दिया। ये एक वाच गिलास है जिसके ऊपर हम क्या ले रहे हैं, अपना सैंपल ले रहे हैं। इसको डायरेक्ट हीट नहीं करेंगे, इसको हीट किस में करते हैं हम वो अभी बताते हैं। हाँ जी, हाँ जी बच्चे जी, एक प्रैक्टिकल भी है।
बनाई थी डायग्राम।
टेंथ क्लास में आपने किया होगा शायद हल्का सा।
सर हमें इस तरह करवाया ही नहीं है प्रैक्टिकल।
अच्छा अच्छा, आप तो यानी कि लकीली विदाउट प्रैक्टिकल दे फिर। अच्छा, ये एक अपरेटस है जिसके अंदर हम कह रहे हैं कि एक हमारे पास क्या है कि ये एक वॉच गिलास है। क्या है ये हमारे पास? वॉच गिलास, ठीक है। ये है हमारे पास सैंड बाथ है। क्या है? सैंड बाथ।
सर इसकी जगह वाटर बाथ यूज़ कर सकते हैं।
वाटर बाथ भी यूज़ कर सकते हैं। ये क्या है हमारे पास? फनल है, ठीक है। और ये हमारे पास क्या है? ट्राइपॉड स्टैंड है। और ये हमारे पास क्या है? बर्नर है, ठीक है। ये अपरेटस है, स्कीमेटिक डायग्राम है। अब जिस सैंपल को हमने क्या करना है, सब्लिमेशन के लिए यूज़ करना है, सब्लिमेशन करने के सब्लिमेशन के लिए इस सैंपल को हम कहाँ पर लेंगे कि यहाँ पर, इस पर लेंगे, ठीक है। ये हमारे पास सैंपल है, सॉलिड फॉर्म के अंदर है। जब इसे हम हीट करेंगे, हीट करने पर ये क्या हो जाएगा, वेपोराइज हो जाएंगे। वेपर्स कहाँ पर होंगे, अपर अप साइड में मूव करेंगे। जैसे ये यहाँ पर मूव करेगा ऊपर की अपना मेल्ट होने पर वेपर्स के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। अब इस फनल के जो आउटसाइड पे हम इसको क्या कर देंगे, कूल कर देंगे, यानी कि कोई भी वेट कॉटन यूज़ करेंगे। क्या यूज़ करेंगे? वेट कॉटन इस साइड पे यूज़ कर लेंगे, ठीक है। जब वेट कॉटन यूज़ करेंगे टेम्परेचर क्या हो जाएगा इस साइड का? कम हो जाएगा ना। जो सॉलिड फेस के अंदर थे वो दोबारा किस में कन्वर्ट हो जाएंगे? वो सो सॉरी जो वेपर फेस के अंदर थे दोबारा किस में कन्वर्ट हो जाएंगे? सॉलिड के अंदर। सॉलिड फॉर्म में आकर जो फनल के इन साइड है यहाँ पर डिपॉजिट होना शुरू हो जाएंगे। क्या क्या होना शुरू हो जाएंगे? डिपॉजिट होना शुरू हो जाएंगे। फिर उसको हम क्या कर सकते हैं? सेपरेट कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? सेपरेट कर सकते हैं, ये है। लेकिन अगर आसानी के लिए हम क्या करते हैं, अगर जै तो यहाँ पर है कि इस जो हमने वॉच गिलास लिया है ना, <clears throat> वॉच गिलास के नीचे क्या रख लें, अपना जो सैंपल है इस सैंपल के ऊपर क्या रख दें? फिल्टर पेपर रख दें। क्या रख दें? फिल्टर पेपर। और फिल्टर पेपर के अंदर क्या होनी चाहिए? परफोरेशंस होनी चाहिए। आप उसके अंदर क्या कर लें? पोर्स कर लें किसी से। जब हीट करेंगे, हीट करने पे जो वो क्या होगा? वेपर्स के अंदर कन्वर्ट होगा। वेपर्स में से कहाँ आ जाएगा? वो ऊपर आना शुरू हो जाएगा। कहाँ आना शुरू हो जाएगा? ऊपर फनल के अंदर आना शुरू हो जाएगा, गैसेस फॉर्म के अंदर से, ये पोर्स के अंदर से। जब ये ऊपर आएगा, ऊपर टेम्परेचर कम करा हुआ है, दोबारा किस में कन्वर्ट हो जाएगा? वो सॉलिड में। जो कुछ साइड पे डिपॉजिट हो जाएगा, कुछ इस पेपर पे आ जाएगा। अब पेपर के अपर साइड पे जो क्रिस्टल्स आएंगे, जो भी सॉलिड आएगा वो कौन सा होगा हमारे पास? प्योर फॉर्म के अंदर होगा। किस फॉर्म के अंदर होगा? प्योर फॉर्म के अंदर होगा। ये हमारे पास क्या है कि अपरेटस सेट करते हैं। अगर हम देखें इसको जो हीट कर रहे हैं, डायरेक्ट हीट नहीं कर रहे हैं, कौन से हीट कर रहे हैं? कंट्रोल हीट कर रहे हैं या जेंटली हीट कर रहे हैं कि पहले हमने सैंड बाथ को या वाटर बाथ जो हमने रखा हुआ उसको हीट कर रहे हैं। इससे जो हीट करने पे यहाँ पर मिलेगी तो ये अप साइड पे हीट करने पे ये क्या होगा? वेपोराइज होके कन्वर्ट हो जाएगा। डायरेक्ट हीट करने पे क्या हो सकता है? डायरेक्ट हीट करने पर वो डिकम्पोज भी हो सकता है। क्या हो सकता है? डिकम्पोज हो सकता है ज़्यादा हीट करने पर। हमें एक कांस्टेंट हीट चाहिए। अब ज-, जब यहाँ से ऊपर साइड पर जो हीट मिलेगी ना, वो क्या होगी? कांस्टेंट हीट है। ज-, अगर हम डायरेक्ट हीट कर रहे हैं तो हो सकता है इस साइड पे तो क्या है वो ज़्यादा हीट मिले और दूसरी साइड पे क्या हो, कम हीट मिले। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, जेंटली हीट करने के लिए या यूनिफॉर्म हीट करने के लिए एक वाटर बाथ यूज़ कर लेंगे कि वाटर बाथ का पूरे का टेम्परेचर एक होगा, फिर वो सबको सब पूरे हिस्से पे क्या है कि टेम्परेचर एक जैसा ऊपर की तरफ मूव हो रहा है तो उसे मेल्ट होना आसानी हो जाएगा। इसलिए जेंटली हीट करने के लिए या कंट्रोल हीट करने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, सैंड बाथ यूज़ करते हैं या वाटर बाथ यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो इसका टेम्परेचर भी हम नोट कर सकते हैं कि इसके अंदर सैंड बाथ के अंदर या वाटर हमने यूज़ करा हुआ उसके अंदर थर्मामीटर डिप कर दें तो हमें अंदाज़ा हो जाएगा कि इस जो पूरी का पूरी सैंड है इसका टेम्परेचर क्या है, किस टेम्परेचर पे हम हीटिंग कर रहे हैं। ठीक है, अब तो क्या है कि हमारे पास क्या है कि अगर सोफिस्टिकेटेड इंस्ट्रूमेंट आ गए हैं कि हम वो जो हॉट प्लेट हमारे पास है उस पर हम टेम्परेचर सेट कर देते हैं कि हमने हीट करना है अप टू 80 डिग्री या 100 डिग्री या इससे ज़्यादा, तो उस पर फिक्स कर देंगे, उससे ज़्यादा नहीं होगा ना कम होगा। वो क्या होता है, कंट्रोल हीटिंग है। लेकिन अगर वो हमारे पास इंस्ट्रूमेंट नहीं है जहाँ पर हमने कंट्रोल हीटिंग देनी है, तो हम मैनुअल मेथड के लिए क्या करते हैं, इनडायरेक्ट हीटिंग यूज़ करते हैं। क्या यूज़ करते हैं, इनडायरेक्ट हीटिंग यूज़ करते हैं। इसका प्रोसीजर देख लेते हैं, क्या प्रोसीजर है हमारे पास। प्रोसेस के स्टेप्स देख लें कि सबसे पहले क्या करते हैं हम, the sample is taken in watch glass. Watch glass ना हो आपके पास, क्या ले सकते हैं, चाइना डिश ले सकते हैं। क्या ले सकते हैं, चाइना डिश ले सकते हैं कि इसके ऊपर चाइना डिश रखा है, उसके ऊपर आपने फनल ऐड कर दिया, ठीक है। तो वॉच गिलास होना ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ वॉच गिलास होगा तो हमारा प्रैक्टिकल होगा। अब क्या करेंगे कि एक इसके ऊपर प्लेस कर देंगे, क्या प्लेस करेंगे, इन्वर्टेड फनल यूज़ कर देंगे। थर्ड स्टेप क्या है कि हम इसको हीट करेंगे। हीटिंग कौन सी है, डायरेक्ट हीटिंग है या इनडायरेक्ट हीटिंग है? इनडायरेक्ट हीटिंग है, यानी कि जेंटली इसको हीटिंग करेंगे with sand bath और वाटर बाथ, ठीक है। नंबर फोर पे है वेट कॉटन प्लेस कर देंगे outside the, outside the funnel, ठीक। ऑन कूलिंग जब जो हमारे पास क्रिस्टल्स हैं वो डिपॉजिट होना शुरू हो जाएंगे इनसाइड द फनल के अंदर। ये हमारे पास प्रोसीजर था किसका, Sublimation का। Sublimation एक प्रोसीजर है जिसके अंदर हम सॉलिड को when heat करेंगे डायरेक्टली कन्वर्ट हो जाएगा किसके अंदर, वेपर फेस के अंदर कन्वर्ट हुआ। किसके अंदर, vapour phase, without passing through a liquid phase. कि वो जो बीच वाला जो फेस है कि सॉलिड को अगर हम हीट करें तो वो किस में पहले कन्वर्ट होता है, लिक्विड में। लिक्विड को अगर फर्दर हीट करें तो वो किस में कन्वर्ट होता है, गैसियस फॉर्म के अंदर कन्वर्ट होता है। Sublimation के अंदर ये स्टेप क्या है, इसको हमने स्किप कर दिया, ये स्टेप नहीं होगा इसके अंदर, ये स्टेप नहीं है। सॉलिड डायरेक्टली किस में कन्वर्ट हो रहा है, गैसियस फॉर्म के अंदर कन्वर्ट हो रहा है। इसे हम क्या, क्या कह रहे हैं, Sublimation कह रहे हैं। Sublimation कह रहे हैं किस किस की एग्जांपल है, हमने कहा नेफ्थलीन है, बेंजोइक एसिड है, आयोडीन है, अमोनियम क्लोराइड, ये इसकी एग्जांपल्स हैं किसकी, Sublimation करवाने के लिए जो हम यूज़ करते हैं। Sublimation करते क्यों हैं, it is use to purify करने के लिए कि हमारे पास सब्सटेंस को, यानी कि अगर प्योर नेफ्थलीन है तो ठीक है, अगर इम्प्योर है तो हम Sublimation के थ्रू क्या कर सकते हैं, इसे प्योरीफाई कर सकते हैं, ठीक है। जब इसके अंदर ऊपर जो वेपर्स कंडेंस होंगे तो उसके बाद जो कंडेंस होने वाला जो फॉर्म के अंदर नेफ्थलीन होगा वो प्योर होगा, हंड्रेड परसेंट प्योर होगा, उसके अंदर इम्प्योरिटीज़ नहीं होंगी। जितने भी इम्प्योरिटीज़ हैं, जैसे सॉलिड इम्प्योरिटीज़ हैं, वो इवेपोरेट होने के बाद इस वाच गिलास के ऊपर ही रह जाएंगी। किसके ऊपर रह जाएंगी? वाच गिलास के ऊपर। अब जो फिल्टर पेपर है और फिल्टर पेपर से ऊपर जितने भी क्रिस्टल्स आएंगी या जो भी हमारे पास सॉलिड फॉर्म के अंदर डिपॉजिट होगा वो हमारे पास क्या होगा? प्योर फॉर्म के अंदर होगा। किसके अंदर होगा? प्योर फॉर्म के अंदर होगा। प्रोसेस क्या है कि जो भी सैंपल है हम उसको किसके अंदर लेंगे? वाच गिलास के अंदर लेंगे। अगर वाच गिलास नहीं है तो किसके अंदर ले सकते हैं हम इसे? चाइना डिश यूज़ कर सकते हैं। इसको प्लेस करेंगे, इन्वर्टेड फनल यूज़ करेंगे, ठीक है। और अगर फनल के ऊपर हमने कहा कि अगर फ़िल्टर पेपर लगा लें जिसके अंदर परफोरेशंस हो तो ज़्यादा आसानी से होगा, क्योंकि इन सॉलिड जो है ये इम्प्योर है और प्योर के दरमियान क्या आएगी, एक हर्डल आ जाएगी या एक बैरियर आ जाएगा कि इस फ़िल्टर पेपर से ऊपर जो डिपॉजिट होगा वो क्या होगा, प्योर फॉर्म के अंदर होगा। हीट करने पर वाटर बाथ के ऊपर या सैंड बाथ के ऊपर क्या होंगे कि जो, जो हम सैंपल ले रहे हैं वो वेपर्स के अंदर कन्वर्ट हो जाएंगे। जब वेपर्स में कन्वर्ट हो जाएंगे तो वेपर्स में कन्वर्ट होने के बाद यहाँ पर हम टेम्परेचर कम करेंगे। टेम्परेचर कम करने के लिए हम वेट कॉटन को इसके आउटसाइड पे क्या करेंगे, प्लेस कर देंगे। टेम्परेचर कम होगा, वेपर्स कंडेंस फॉर्म में होकर दोबारा किस फॉर्म के अंदर क्या बना देंगे, लिक्विड, वो सॉलिड बना देंगे। क्या बना देंगे? सॉलिड बनाएंगे। ये सॉलिड कौन सा होगा हमारे पास? प्योर होगा। क्या होगा? प्योर होगा। यही था Sublimation के बारे में। नेक्स्ट इंशाल्लाह हम स्टार्ट करेंगे सॉल्वेंट एक्सट्रैक्शन।